दोस्तों, आज हम एक बारह पत्ते की कहानी की किताब बनाएँगे। कहानी की किताब ये तो हर जगह मिलती है, लेकिन कागज़ से आप खुद अपनी किताब बनाएँगे, उसे सजाएँगे और अपने दोस्तों को दिखाएँगे। है ना मज़ेदार बात? चलो करते हैं। आपको ज़रूरत है दो चौकोन आकार के कागज़ की, कुछ रंगीन पेन और कैंची। हम शुरू करते हैं। ये लिया मैंने एक पहला कागज़ जो चौकोन आकार का है, उसे सामने सामने की बाजुओं को जोड़ के इस तरह से बीच में एक गड़ी तैयार की। फिर ये जो आधा भाग है ना, इसे भी हम मोड़ेंगे अंदर की तरफ। ये जो बचा हुआ आधा भाग है, इसे भी हम मोड़ेंगे अंदर की तरफ। अब हमें गड़ी के तीन निशान इस कागज़ पर दिख रहे हैं। अब इसे हम नब्बे अंश कोण में घुमाएँगे और वही सब दोबारा से करेंगे। सामने की बाजुओं को जोड़िए, अच्छे से गड़ी बनाइए, फिर इस आधे भाग को जोड़िए। अब आप इसे खोलते हो तो कुछ इस प्रकार दिखेगा। दूसरे कागज़ के साथ भी हमें यही सब करना है। चलो जल्दी से कर लेते हैं। ऐसे, कुछ ऐसे, फिर इस तरफ भी अंदर की तरफ मुड़ो। अब इसे नब्बे अंश के कोण में घुमाओ, फिर सामने की बाजुओं को जोड़ो, फिर खोलो, फिर ये आधे भाग को उसकी घड़ी बनाओ। ये बचा हुआ आधा भाग है, उसकी भी घड़ी बनाओ। आप खोलोगे तो दोनों ही कागज कुछ इस प्रकार दिखेंगे। अब ये एक कागज़ है, उसके ये बीच के निशान पर, घड़ी के निशान पर हम काटेंगे और उसके इस तरह से दो हिस्से बनाएँगे। इन्हें हम फ़िलहाल बाजू में रखते हैं। अब लीजिए ये कागज़, उसके अच्छे से घड़ी बनी है। इसे खोलिए और एक, दो, तीन, तीसरी घड़ी के निशान तक इसे हम कैंची से काटेंगे। कुछ इस प्रकार। अब कागज़ के ये दोनों हिस्सों को हमें इसके साथ जोड़ना है। कैसे जोड़ेंगे हम? सबसे नीचे की तरफ और सबसे ऊपर की तरफ हमें ये गोंद लगानी है। आप इस गोंद को इस भाग में अच्छे से लगाएं, कुछ इस प्रकार। दोनों को साथ-साथ रखें और ये कागज़ का हिस्सा जो इस तरफ से खुलता हो, ये खुलने वाले दोनों भाग बिल्कुल इनके साथ-साथ जोड़ दे और उन्हें अच्छी तरह चिपकने दे। ठीक है, ये एक हिस्सा तो चिपक गया। अब ये दूसरा हिस्सा भी हमें इस तरफ चिपकाना है। तो हम दोबारा से गोंद लेंगे और ये ऊपर की तरफ अच्छे से गोंद लगाएंगे। इस कागज़ का खुलने वाला हिस्सा उसके ऊपर के दो चौकोन यहाँ रख के उन्हें हम अच्छी तरह से जोड़ देंगे। अब हमें कुछ इस तरह का आकार मिलता है जिसके ऊपर के दो और नीचे के दो हिस्से एक दूसरे से चिपक गए हैं। अब हम आएंगे ये घड़ी पर जो हमने यहाँ तक काटी थी। अब ये जो चौथा हिस्सा हमने बाकी रखा था, हम उसे भी कैंची से काट के कुछ इस प्रकार खुला करेंगे। अब देखिए, ये हिस्सा खुल के कुछ इस तरह का आकार लेता है। अब जैसे हम दाहिनी तरफ से कागज़ को घुमाते हैं, हम उसे घुमाएंगे और एक हिस्सा खोलेंगे और पीछे का बंद करेंगे। हमें ये मिल गया। अब आप यहाँ पर अपनी कहानी का नाम लिखेंगे और यहाँ पर आपका नाम लिखेंगे क्योंकि आपने इसे बनाया है। जैसे आ, अगर मुझे आपको कहानी बतानी है कि कितने सुंदर सुंदर फूल हमारे आसपास मिलते हैं, दिखाई देते हैं, तो मैं यहाँ लिखूंगी सुंदर foolo ki Kahani और यहाँ पे आपका अपना नाम होगा। अब कहानी की शुरुआत करते हैं। यहाँ तो हम सुंदर फूलों की कहानी बना रहे हैं, लेकिन आप आपके आसपास दिखने वाले अलग-अलग पंछी, अलग-अलग जानवर, पालतू जानवर, जंगल में मिलते हुए जानवर या पूरे संसार में जो हमें ग्रह मिलते हैं अपनी ग्रहमाला में, वो ग्रह सबके बारे में आप कहानियाँ बना सकते हैं, क्योंकि आपके पास बिल्कुल बारह पन्ने हैं ये कहानी बनाने के लिए। चलो तो हम इसे अब नब्बे अंश में घुमाते हैं, इसे खोलते हैं। हमें एक, दो, तीन, चार, चार जगह मिल गई। सबसे पहले बनाते हैं गुलाब का फूल। यहाँ पे उसकी एक पत्ती बनाते हैं। इसी तरह हम तरह-तरह के फूल यहाँ बनाएंगे। हम बनाते हैं अब गेंदे का फूल, जो सुंदर केसरी रंग में हमारे आसपास हर तरफ दिखाई देता है, कुछ ऐसे।
अब बनाते हैं छोटा छोटा पारिजात, जिसकी छोटी छोटी लाल लाल डंडियाँ होती हैं और उसके ऊपर सफ़ेद रंग से छोटी छोटी सफ़ेद पंखुड़ियाँ बनी हुई होती हैं। उनसे हमारी किताब बनानी है और उन फूलों की कहानी भी तो कहनी है। ये चार पन्ने भर गए, इसे घुमाइए, ये खोलिए, ये अंदर करिए। अब बनाएँगे कमल का फूल, जो सबको बड़ा अच्छा लगता है देखने में, पानी में खिलता है। उसके बाद हर एक के आँगन में जो होता है जासवंदी, लाल रंग का फूल, कुछ इस तरह से। ये बन गया गुड़हल का फूल, जो शायद आप सबके आँगन में आपको दिखाई देगा। तो लिख दीजिए उसका नाम वहाँ। अब बनाएँगे लिली का फूल, जो सभी को देखने में बड़ा अच्छा लगता है, नाजुक सा और सुंदर सा। हर कोई चाहता है कि ये उनके अपनी गार्डन में या उनके अपने आँगन में खिले।
बहुत हो गया।
तो हमने यहाँ अपने बगीचे में या अपने आसपास दिखने वाले फूलों की कहानी बनाई है। कुछ इस तरह। यह है सुंदर फूलों की कहानी। इसे घुमाइए, इसे खोलिए। यहाँ पे है गुलाब, गेंदे के फूल, पारिजात और कृष्ण कमल। दोबारा से घुमाइए। अब जो फूल हमसे मिलने आने वाले हैं वो है कमल, गुड़हल, लिली और डालिया। दोबारा घुमाइए, इसे खोलें, पीछे बंद करें। अब है ये प्यारी सी सूरजमुखी और हमारे आसपास हमेशा खिलखिला के हंसने वाले सदाबहार के फूल। मित्रों, आप है ना, आपको जो भी पंछी अच्छे लगते हैं उनके चित्र यहाँ बना सकते हैं, या आपको आपके आसपास, अपनी पृथ्वी के आसपास घूमने वाले ग्रहों की कहानी यहाँ पे बना सकते हो। आप अगर चाहो तो कुछ खास चीज़ें जो आपको याद रखनी है अपनी पढ़ाई में, उन्हें यहाँ लिखकर उनके साथ इस तरह से कुछ बार-बार खेल के आप उन्हें याद भी रख सकते हो। है ना मज़ेदार खेल? तो बनाने में भी है ना कितना आसान। तो चलिए आप भी तरह-तरह की कहानियाँ बनाइए और ये खेल खेलें।